Assalamualaikum everyone, आज हम सीख रहे है Present Progressive, Use No.1 इसका Use No.1 है Present Progressive, इसका Use No.2 है Be Getting, जो हम आगे क्लासे ने पढ़ेंगे इसका Use No.3 है Non Progressive और Use No.4 है Decided Future तो आज हम सीख रहे है Present Progressive, इसका Concept है वो काम जो हम कर रहे हैं पूरी दुनिया में इसका जो भी हो रहा है, है मतलब Present ये Continuous है, क्या है ये Progressive है, वो काम जो हो रहा है, काम यानी हरकत वो काम जो हो रहा है या वो हरकत जो इस वक्त की जा रही है क्या कहलाएगा, Present Progressive कहलाएगा, क्या कहलाएगा बटा Present Progressive कहलाएगा, clear अब format समझें, जुम्रा बनाना कैसे, sentence को compose कैसे करना है subject plus is, am, are, plus ing, plus object यहां subject आएगा, is, am, are, को आप समझते हैं, जब यहां ही होगा तो he is, she is, it is, any name is, जहां you होगा, you are, we are, they are इस तरीगे, I am हो जाएगा, ing, plus object, main helping words कहा है is, am, are, main helping words कहा है अगर मैं कहूं कि वो आ रही है, तो इसका मतलब वो हरकत जारी है, वो हरकत जारी है वो आ रही है, पापा क्या कर रहे है, पापा शावर ले रहे है, पापा कोई काम कर रहे है, पापा शावर ले रहे है, वो काम जारी है है वो काम जो अभी हम कर रहे है वो कांग जा रही है वो लंडन जा रही है मतलब जा रही है तो उससे हैben डामंद खान माइका अंकी जीए गाप्लीज वो रौग रही है । रो रही है शी इस हूइन ऑने सवालिया बनाते तो तो अक्सर क्या करते हैं सब्जेक्स से पहलो उसका helping work हमेशनी अक्सर शी एस एशी यू और आर यू वी आर आर वी डे आर आर दे जैसे के शी विल विल शी शी है शी पूरी इंग्लिश में जब हम अक्सर क्या होता है सब्जेक्स से पहलो उसका helping work आता है ठीक है जी वह रो रही है शी इस विपिंग वह रो रही है शी विपिंग वह रही है शी वह रो रही है शी isn't she weeping क्या वो रो नही रही मैं वापिस आ रहा हूं